गुद्वार्णिंग ये आपका पार्ट नाइन वीडियो है इस सप्टर का पार्ट नाइन वीडियो में एक्सेसाइज 8.2 पर और कोस्टन नम्मर है वन करन निम्लिखित के मान ग्याद किजिए देखे इस एक्सेसाइज में जितने भी कोस्टन दिये गया है मैंने आपको पि साथ डिगरी नब्य डिगरी इन सब के मानों को बताया था तो उनी मानों को हम यहां पर रखकर सिंपल सरल कर देंगे आपका आजाएगा तो बहुत ही असान एक्सेसाइज है जैसे यहां दिया है साइन तीस प्लस में कोस्ट तो आपको इनके मान याद होने चाहिए ठीक है साइन साइन तीस का वैलू होता है 1 by 2 और कॉस साठका भी वैलू होता है वन बैटू यहां पर दो बटा दो कटके वन आ जाएगा चले दूसरा कोसन देखो दिया है साइन स्कॉर 45 प्लस में कोस स्कॉर 45 असा में इसका मान रखके भी रहा सकता हूं यह ऐसे भी देख रहा और 1 होता है, sin square theta plus cos square theta, theta का जगा दोनों जगा 45 है, same angle है, इसले सका value 1 हो गया, ऐसे भी तो लिख सकता हूँ न, चलिए तीसरा question देखिए, दिया है, या तो value भी इसमें रख सकते थे, sin 30 plus cos 60 minus 10 45, चलिए सब के value रखता हूँ, तो sin 30 का 1 by 2, cos 60 का 1 by 2, और 10 45 का होता है 1, तो 1 by 2 और 1 by 2, इनको जोड़ देता हूँ, 2, 1 plus 1 minus 1, यहा हो जागा 2 by 2 minus 1, यह कट के 1 हो गया, तो 1 में से 1 गया, 0, समझ गए रहा है, चलिए, अगला question देख चार नमबर, यहीं पिर देख लेते हैं, यहां देखो, root under, 1 plus 10 square city, तो 1060 का value कितना होता है, तो 1060 का value होता है, root 3, square है तो 1 plus root 3 का square 3, जोड़ेंगे root 4, यानि कि 2 आजाएगा, समझ गए, यहां ऐसे भी देख सकते हैं, root under 1 plus 10 square theta, यादे हैं को किसका formula होता है, यानि कि 660 का या formula होता है, चलिए, अगला देखो यहां पर इसको, 1060 into में cos 30, तो 1060 का value root 3, और cos 30 का value आपका root 3 by 2, तो यहां into का root 3 में root 3 से 3, 3 by 2 यहां से answer आगए, चलते हैं अगले question में, तो सारे आपको मान याद होंगे न, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, चलिए, अगला question देखते हैं, दो नमबर में दिया कि ठीटा बड़ा और 45 है, तब इनके मान मते हैं, पहला question देखो, यहां पर 45 रखते हैं, 10 square 45 plus 1 by sin square 45, चलिए मान रख देता हूं, 1045 का 1, 1 का square, और plus 1 by sin 45 का 1 by root 2, square कर देता है, 1 का square 1, और यहां हो जाएगा, 1 by 1 by 2 हो जाएगा, तो 1 plus, यह पलट जाएगा न, 2, तो 1 plus 2 आपका 3 आगया, चलिए, इसका second number देखिए, 45 हकना है, साइ, एक उस square 45, माइनस में sin square 45, तो इसका भी value, 1 by root 2 होता है, और इसका भी value, 1 by root 2 होता है, square square, जिए तो ऐसे ही घटके आपका 0 हो गया, चलते हैं, अगले question की और, चलिए, अगला question देखिए, तीन नमर का अनिम लिखित के, सांखिक, सांखिकिक मान परिकलित कीजिए, मतलब सांखिक मान इसका निकालना है, value रखके solve कर देना है, चलिए, sin 45, तो 1 by root 2, cos 45, तो यहाँ भी 1 by root 2, minus sin 30, तो sin square 30 है, तो sin 30 का value 1 by 2 होता है, तो 1 by 2 का square हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ into करोगा, तो 1 by 2, ठीक है, और minus 1 by 4, चलिए, यहाँ पर LCM लेके घटाते हैं, 4 होगा LCM, इसमें से बाग करेंगे, 2, 2, जाके एक मिगुना करेंगा, 2, इसमें से बाग करेंगे, 1, 1, जाके 1 मिगुना करेंगा, 1, यहनि कि एक बटा में, 4, चलिए, इसका second number देखते है, 10, 60 है, 10, 60 का value होता है, root 3, 10, 60 का value, root 3, sin, 60 तो root 3 by 2, अचा, cos, 60, तो cos, 60 का होता है, 1 by 2, जहीं नहोता है, चलिए, अब इसे मैं यहाँ पर solve करता हूँ, उपर root 3 है, नीचे आप LCM लोगे, 2, root 3 plus 1, यहाँ दो उपर चल जागा, हो जागा, 2 root 3, बटा में root 3 plus 1, इसका परिमेकरन करते है, root 3 minus 1 उपर भी गुना, और root 3 minus 1 नीचे भी गुना करते है, तो उपर उपर गुना हो जागा, यहाँ कि 2 root 3, अंदर root 3 minus 1, और बटा में दोखें, प्लस में minus में तो यहाँ हो जागा, root 3 का स्कार, माइनस वूनिका स्कॉर हैं चलिए दो रूट तीन फिर रूट 3-1 बटा में पर limited क्युक्षप यृ guarantee नीचे घरते काद 2 आजागा दो रूट 2 पिर रूट 3-1 बटा दो दो से 2 कार्ज वूट 3 में रूट 3 से गुन होगा 3 पर रूट 3 में वन से गुनह का दो यानि कि 3-3 इसका answer आ गया चलिए अगला question देखते हैं 3 का 3 नमबर यहीं पर देखता हूं 1060 का value वही root 3 है ठीक है 1060 का value root 3 साइन साथ का तो root 3 बटा 2 अच्छा cost 30 का तो cost 30 का भी होता है root 3 बटा में 2 चलिए root 3 नीचे LC हम लेंगे 2 root 3 प्लस root 3 यानि कि हो जागा root 3 बटा में 2 root 3 बटा 2 2 से 2 कटा root 3 से root 3 कटा एक आ गया चलिए इसको देखते हैं 4 बटा में sin square 60 तो sin 60 के value होता है root 3 बटा 2 square square लगा दो plus 3 बटा में cost 60 के value तो 1 by 2 का square तो यहां 4 बटा में 3 बटा 4 हो जागा और plus 3 बटा में 1 बटा 4 यह उपर चलिए चर्चों का 16 बटा 3 और यह 4 तिया 12 इनको LC हम लेके जोड़ता हूं 3 16 प्लस 12 इन 36 हो जाएगा इसमें इसको जोड़ दो तो आपका 52 बटा में 3 यह से answer आ जागा समझ गया चलिए इसका पांच नमर देखो पांच नमर में दिया है sin square 60 माइनस cos square 60 अच्छा देखो sin 60 के value आपको पता है root 3 by 2 square है तो square देदो और cos 60 का 1 by 2 का whole square चलिए यह हो जागा 3 by 4 यह होगा 1 by 4 LC हम लेके घटा दो तो आ जाएगा आपका 2 by 4 कटके 1 by 2 यहां से इसका answer आ जागा चलिए यहां पर इसको देखता है 4 sin square 60 तो 4 sin 60 के value root 3 by 2 का square plus 3 10 30 10 square 30 है तो 10 30 के value आपका 1 by root 3 होता है square कर दो minus 8 sin 45 यहां कि 1 by root 2 into में cos 45 तो यहां भी 1 by root 2 चलिए आगे मैं solve करता हूँ 4 into में 3 by 4 plus 3 into में 1 by 3 minus 8 into में 1 by 2 हो जागा इसे चार बार में कटेगा 4 से 4 कटेगा यहां 3 से 3 कटेगा तो यह 3 और 1 4 हो जाएगा और वहां minus का 4 तो घटेगा तो 0 आ गया चलते हैं अगले question पर यहां के देखते हैं 3 का 7 number 2 sin square 30 तो sin 30 के value 1 by 2 होता है square है तो square जी मैंनस 3 इसका 1 by root 2 का square plus 10 60 का root 3 का square चलिए यहां solve करते हैं 2 into में 1 by 4 minus 3 into में 1 by 2 और plus root 3 का square 3 तो यहां यह काट दो 1 by 2 minus का 3 by 2 plus में 3 चलिए LCM ले लो 2 1 minus 3 plus में 6 हो जाएगा यही ना LCM हो जाएगा तो यहां देखो 6 साथ साथ में से 3 गया तो आपका 4 और बटा में 2 कर जाएगा दो बार में इंसर दो आ गया चलिए इसको देखते हैं साइन 90 का value 1 साइन 90 का value 1 अच्छा कॉस 0 का value 1 साइन 30 का 1 by 2 और कॉस 8 का 1 by 2 तो यह 1 by 2 1 by 2 1 हो जाएगा और 1 2 और यह 1 3 हो जाएगा यहां देरेट लिख दिये चलिए अगला कोश्ण देखते हैं 9 नमबर इसका 3 का 9 नमद देखें साइन 90 का value 1 साइन 90 का value 1 कॉस 0 का value 1 10 0 का 0 10 45 का 1 जोड देंगे यहां से 3 आ जाएगा 3 ही न हो जाएगा इसका यही हो जाएगा आपका चलिए अगला देखें इसका 10 नमबर य लेकिन यहां का दिया है कि जहां पाई बराबर 180 है तो मैं इसको रखी देता हूं क्योंकि रेडियन वाले माप ना अधिकतर आपके बुक में नहीं ही दिये है लेकिन फिर भी मैं इसलिए बता दिया कि कहीं कहीं आ जाता है कभी-कभी objective में पूर जाता है इसलिए मैंने बत सीधिए है न यहहां साइन स्कॉरियर फूरूटीफए टिक है चलिया देखें कॉस 0 का 1 होता है सब्सक्राइब होता है अрisa 45 का 1 by root 2 होता है तो इसका square तो यह 1 का square और 1 का square है 1 1 2 प्लस 1 by 2 इसका square कर दिए LCM ले लेते हैं 2 2 2 4 और plus में 5 बट्टा 2 इसका answer आजागा चलते अगले question पर चले 3 का 11 number देखो cos 60 तो 1 by 2 sin 40 है नीचे sin 45 तो 1 by root 2 का square minus 3 court 45 1 plus 2 sin 91 sin 90 के value होता है 1 चलिए तो यहां देखो 1 by 2 और यह भी 1 by 2 होगा square होगा तो minus का 3 plus का 2 यह कट जाएगा 1 तो 2 1 3 और 3 में से 3 गया 0 चलिए इसको देख लेते हैं यही पर देख लेते हो जाएगा 4 बटा में root 3 का square क्यों यहां पर देखो 1060 है ना जी square है square के 2 plus 1 by cos 30 तो cos 30 का कितना होता है root 3 बटा 2 root 3 बटा 2 का square अचा minus sin 45 का square है ने यहां पर तो यहां हो जाएगा 1 by root 2 का square चलिए आगे solve करते हैं 4 by 3 plus में यहां देखो root 3 का square 3 और 2 का square 4 तो चार उपर चलिएगा 4 by 3 minus का 1 by 2 चलिए इसका LCM नते LCM आपका 6 हो जाएगा इसमें सिभा करेंगा 2 जाके इसमें गुना करेंगा 8 दो जाके इसमें गुना करेंगा 8 इसमें सिभाके 3 जाके इसमें गुना 16 और 16 में से 3 घट गया तो 3 घटेगा तो 13 बटा में 6 यह आपका answer हो जाएगा अगला question देखते हैं 3 का 30 number यहां देखो cos 60 है cos 60 का value आपका होता है क्या 1 by 2 into cos 30 है तो root 3 by 2 sin 60 है तो root 3 by 2 और sin 30 है तो 1 by 2 यानि की हो जागा root 3 बटा में 4 minus में root 3 बटा में 4 यानि की 0 आ जागा इसका है ना तो अगला इसका देखते है 4 into यहां देखो sin square 30 तो इसका value मैं यहां रखते जाता हो तो बड़ा bracket ले लेता हो यहां पर इसका हो जागा root 3 by 2 का square minus यहां पर क्या हो जागा 1 by root 2 का square ठीक है cos 45 का value यहां पर रख दिये चलिए बटा में 10 30 यानि की 1 by root 3 का square square है और cos 90 तो cos 90 के value होता है 0 तो 0 का square कर देखते हैं चलिए आगे मैं solve करता हूं इसके बार फोर bracket के अंदर यहां पर 3 by 4 minus 1 by 2 और नीचे आपका 1 का square 1 और root 3 का square 3 0 से तो कोई फर्क नहीं पड़े यह जागे उपर गुना कर जागा यह नहीं हो जागा 12 बारा और bracket के अंदर मैं LCM लता हूं तो इसका LCM होगा आपका कितना चार इसमें से भाग करेंगे एक जाके तीन में गुना करेंगा तीन इसमें से बाग करेंगे दो दो जाके कोश्चन है पहला कुश्चन ही देखो यह साइन 30 मैं डायक्ट वैलू रखता हूँ ना वन बाई टू कॉस्ट 45 वन बाई रूट टू पलस में कॉस्ट 30 का रूट 3 बाई टू और साइन 45 का 1 by root 2 चलिए मैं इसको solve करता हूँ 1 by 2 root 2 और root 3 by 2 root 2 LCM ले लो यहाँ पर 2 root 2 LCM हो जागा तो 1 plus root 3 या इसे ऐसे भी ली सकता है root 3 plus 1 बटा में 2 root 2 एक ही बात है इसको देखो यहाँ पर कॉसेक square 30 है तो कॉसेक 30 के value की बात कर तो 2 होता है 2 का square 60 तो सेक 60 की value की बात कर तो इसका भी 2 होता है तो 2 का square यही न हो जाएगा आपका चलिए तो इसके बाद मैं solve करता हूँ तो यहाँ पर देखो 2 का square 4 हो जागा और 1 के square में इससे गुना होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ भी 2 का square 4 चार में से चार गया जीरो आ गया चलते हैं अगले question पे चलिए आगे जगते हैं 4 का third number 2 sin square 30 तो sin 30 के value 1 by 2 तो square कर देंगे इंटू में 10 60 तो root 3 minus minus 3 cos square 60 तो cos 60 के value होता है 1 by 2 1 by 2 का square हो जागा इंटू में 6 square 30 तो 6 square 30 के value हो जागा से ख़टी का 2 by root 3 होता है यहाँ पे हो जागा 2 by root 3 के square नहीं दखो यहाँ 2 into 1 by 4 into में root 3 है ना minus 3 into 1 by 4 into में 4 by 3 तो यहाँ 4 से 4 काट दो 3 से 3 काट दो यहाँ इसको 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 काट दो तो root 3 बटा दो और minus का 1 यहाँ पे चाहो तो LCM ले सकता हो root 3 minus 2 यही आपका answer आगा चलते हैं इसके अगले कोसम पे इसको देख लेते हैं हो जागा 1060 तो 1060 के value root 3 कौसेक स्क्वाइर 45 तो कौसेक 45 की बात कर दो उसका root 2 होता है तो यहाँ हो जागा root 2 का square plus 6 square 60 तो 60 के value की बात कर दो तो 60 के 2 होता है तो 2 का square into 1045 1045 का 1 हो जाता है चलिए तो यहाँ पे क्या हो जागा root 2 का square 2 यानि किसे मैं 2 और root 3 लिख सकता हूँ और plus 2 का square यहाँ चार एक से गुना होगा तो वही है का इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ 4 plus 2 root 3 कोई दिकत नहीं है यहाँ से 2 common कर लो 2 plus root 3 ऐसा इसलिए कि ताकि आपका answer same to same आ जाए चलिए अगला question देखते हैं इसका 5 number देखते हैं तो यहाँ देखो value रखते जाते हैं आपे 1030 तो 1 by root 3 645 तो root 2 अच्छा फिर आपका 1060 है root 3 फिर 630 है तो 630 क्या हो जाएगा 2 by root 3 तो सारे सिर्फ value आपको याद होंगे तो कोई दिकत नहीं होने वाले simply आपसे बन जाएगा तो यहाँ से देखो root 3 से root 3 कट गया यहाँ पे देखो यह आपका root 2 by root 3 root 3 से उपर भी गुना और नीचे भी गुना और प्लस में 2 यहाँ हो जाएगा उपर root 6 और नीचे root 3 में root 3 से गुनाँगा 3 और प्लस 2 root 6 बटा 3 प्लस 2 इसका एंसर आ गया चलिए अगला question देखते हैं 6 नम्बार इसका यहाँ पे भी आपको simply सबके value रख देना है cos 60 है root 3 cos 30 है root 3 by 2 cos 45 है 1 by root 2 sin 30 है 1 by 2 sin 45 है 1 by root 2 चलिए अब इसको भी simplify कर देते हैं यहाँ होगा root 3 बटा में 2 root 2 और minus 1 बटा में 2 root 2 आप इतना भी छोड़ सकते हैं या LCM लेलो इसका LCM लेलो यहाँ पे 2 root 2 root 3 minus 1 root 3 minus 1 अब चाहो तो इसका परिमेकरन कर सकते हो यह भी छोड़ सकते हो तो root 2 से उपर भी गुना और नीचे भी गुना आपका उपर आजागा root 2 अंदर में root 3 minus 1 और यहाँ पे root 2 में root 3 गुना होगा 2 और 2 पहले से हैं तो दो दुना 4 तो यह आपका answer हो गया चलते हैं अगले question पर चलिए अगला देखते हैं 4 का 7 number यहाँ दिया है 4 by 3 10 square 30 तो 10 30 के value जानते हैं 1 by root 3 square कर देंगे प्लस यहाँ into में है sin square 60 तो इसका हो जागा root 3 by 2 का square minus 3 cos square 60 तो 1 by 2 का whole square हो जागा है क्योंकि इसका 1 by 2 होता है चलिए प्लस 3 by 4 10 60 तो 10 60 का root 3 होता है root 3 का square अच्छा minus 2 10 square पैता है तो इसका 1 होता है तो 1 का square 4 into में 4 by 3 into में हो जागा 1 by 3 और प्लस यहाँ root 3 का square 3 और 2 का square 4 minus 3 into में 1 by 4 ठीक है अच्छा उसके बाद यहाँ पे देखो 3 by 4 into में 3 minus में 2 चलिए यहाँ क्या हो जागा 4 by 9 प्लस में 3 by 4 minus में 3 by 4 प्लस में 9 by 4 और minus में 2 तो यह दोनों कर जाएगा बाकी तीनों का LC हम लेते हैं 36 होगा इसमें से भाग करेंगे 4 चर्चों का 16 इसमें से भाग करेंगे 9, 9, 81 हो जाएगा और minus यहाँ कुछ नहीं तो 1 है एक में से भाग करें 36, 36, 2, 72 हो जाएगा तो इन दोनों को जोड के इसमें से घटा लेते हैं तो घटा लेंगे इन दोनों को जोड के घटाएगे तो आपका आजएगा 25 और 25 बटा में 36 यहीं न आएगा चर्चे अगला कोशन देखते हैं 4 का 8 नमबर देखते हैं इसमें भी सारे वैलू खाली आपको रखे स्वालू कर देना है कोई दिक्कत नहीं होने वाली है 10 स्क्वाइर 60 तो यहाँ पर 10 60 का वैलू है रूट 3 तो रूट 3 का स्क्वाइर प्लस 4 कॉस स्क्वाइर 45 तो कॉस का 45 का होता है 1 बाई रूट 2 1 बाई रूट 2 का स्क्वाइर प्लस 3 सेक स्क्वाइर 30 तो सेक 30 का होता है आपका 2 बाई रूट 3 यहां पर square कर दो plus 5 cos 90 cos square 90 तो cos 90 की value कितना होता है आपका 0 होता है तो 0 का square कर देगे बटा में देखो cos 130 cos 130 के आपका 2 होता है तो यह plus में 1660 के आपका 2 ही होता है 1660 के आपका 2 होता है फिर cot square 30 Keys 730 का root 3 chess square है तो इस्क्वायर हो जागा इन पर नहीं था नहीं लगाए चलिए यहां 3 हो जाएगा प्लस 4 इंटु में 1 by 2 प्लस 3 इंटु में 4 by 3 क्या स्क्वायर कर रहा है और यहां तो 0 हो जाएगा आपका बाई में आपका 4 माइनस 3 चलो आगे सॉल करो यहाँ देखो यह कटेगा दो बार में यहाँ यह कटेगा चलो 3 प्लस 2 एकम दो प्लस में 4 और बटा में 1 तो 3 दो 5 और 4 9 बटा एक यह निकी 9 एंसर आजएगा चलते हैं अगले कोर्षन पे चलो अगला देखो इसका 9 नमबर देखते हैं 4 का 9 नमबर सिंपल यहाँ भी वैलू रखना है 5 साइन स्क्वार 30 तो 1 बाई 2 का स्क्वार हो जाएगा ठीक है प्लस कॉस स्क्वार 45 तो 1 बाई 2 का स्क्वार माइनस 4 10 स्क्वार 30 तो इसका 1 बाई रूट 3 होता है 1 बाई रूट 3 का स्क्वार अच्वार अब बटा में देखो यहाँ 2 साइन 30 तो साइन 30 का वैलू जानते है 1 बाई 2 कॉस 30 तो कॉस 30 का वैलू होता है आपका रूट 3 बाई 2 प्लस 10 पैंतालिस तो 1 चलिए अब इसको solve करते है तो यहाँ देखो 5 इंटू में 1 बाई 4 प्लस यहाँ हो जागा 1 का स्क्वार 1 और रूट 2 का स्क्वार 2 अच्छा और यहाँ पे माईनस 4 इंटू में 1 बाई 3 चलिए और इसके बटा में देखो यहाँ 2 से 2 कर देंगे तो रूट 3 बाई 2 और प्लस में 1 चलिए अब इसको आगे solve करते हैं तो आगे solve करते हैं इसको 5 बाई 4 प्लस 1 बाई 2 माईनस 4 बाई 3 और इसके बटा में है आपका रूट 3 बाई 2 प्लस में 1 तो उपर LCM लेलो और नीचे भी LCM लेगा तो उपर LCM आपका 12 होगा इसमें इसे बाई करेंगे 3 ठीक है और 3 जाके इसमें गुना करेगा तो 15 आजाएगा इसमें इसे बाई करेंगे 6 और 6 जाके एक में गुना करेगा तो 6 ही होगा इसमें इसे बाई करेंगे 4 4 जाके 4 में गुना करेगा तो 16 हो जाएगा चलिए और बटा में आपका यहां भी LCM ने लो 2 तो यहां हो जाएगा रूट 3 पलस में 2 ठीक है इसको मैं इसे काड़ सकता हूँ 6 बार में और यहां नीचे 1 है तो 1 जाके उपर गुना करेगा ना तो यहां देखो कितना हो जाएगा पंदरा 6 का इसे का इसमें 16 जागा पांच और एक जाके उसमें गुना कर गया और यह 6 के साथ गुना कर गया जैंकि 6 ब्रैकेट में 2 पलस रूट 3 यहां वाला टर्म इसके साथ गुना कर गया और यहां इसके साथ गुरा कर गया, यह आपका answer हो गया, समझ गया, तेले question number 5 देखिए, करान निम्रिखित question से देखिए, पहला question देखते हैं, इसका LHS लेते हैं, LHS, LHS में क्या दिया है वह या, 1 minus cos B, into में 1 plus cos B, और बटा में है, 1 minus sin B, और into में है, फिर 1 plus sin B, हमें प्रूब करना है, इसका value 1 by 3 होगा, जब B आपका 30 है, तो एक काम करो, एक बार minus में, एक बार plus में होते हैं, A square minus B square वाला formula लगा दो, और नीचे भी हो जाएगा, 1 का square minus sin square B, तो उपर देखो, 1 का square 1, तो 1 minus cos square formula क्या होता है, sin square का, तो sin square B हो जाएगा, और नीचे यहा, cos square B हो जाएगा, तो यहां से 1 by 3 हा जाएगा, इसका square, तो यही आपका RHS हो गया, प्रूफ हो गया, चलिए इसका second number देखते हैं, तो second number भी same ही question है, same question है, आप इसका LHS लो, 1 minus cos alpha, फिर into में 1 plus cos alpha, बटा में 1 minus sin alpha, और into में 1 plus sin alpha, यह न दिया हुआ है, तो देखों, एक बढ़ माइनस में है, एक बढ़ प्लस में है, तो यहां भी A square minus B square लग जाएगा, और नीचे भी वह ही, 1 का square minus sin square, तो देखों, यहां 1 का square 1, 1 minus cos square, आपका sin square हो जाएगा, और यहाँ पे 1-sin square है तो cos square हो जाएगा यहाँ से आ जागा 10 square alpha और alpha का value 60 कह रहा है तो 10 square 60 तो 10 60 का value आपको पता है कि root 3 होता है और root 3 का square करेंगे तो 3 आ जागा यहीना आपको prove करना था चलते हैं अगले question पे अगला देखिए 5 का 3 number यहां भी prove करना है LHS के बराबर और A और B का value 60 देए यह का भी value है और B का value 60 है तो पहले LHS ले लो LHS में है आपका cos A minus B तो यहाँ पे A और B का value रख दो cos A के जगा पर 60 और B के जगा भी 60 घटाओ के तो हो जागा cos 0 cos 0 का value 1 होता है cos 0 का value 1 होता है अब RHS लो दोनों में रख देंगे cos A cos B plus sin A sin B चलिए यहाँ पे रखते हैं cos A यानिकि cos 60 cos 60 plus sin 60 sin 60 चलिए मैं value रख देता हूं cos 60 का value 1 by 2 यहाँ भी 1 by 2 अच्छा sin 60 का value तो root 3 by 2 root 3 by 2 यहाँ हो जागा 1 by 4 यहाँ 3 by 4 LCM ले लो 1 plus 3 4 by 4 यानि कटके आपका 1 आ जागा तो देखो तो LHS RHS के बराबर नहीं हो गया यहाँ हमने इसे प्रूब कर दिया चलिए चलते हैं अगले question की ओर चलिए 5 का फोर नमर दो इसमें भी हमें साबित करना तो इसका LHS ले लो LHS में दिया है 4 sin का power 4 30 degree और फिर cos का power 4 60 degree और minus 3 cos square 45 minus sin square 90 चलिए अब इसको देखते हैं यहाँ पर value को रखते हैं 4 bracket के अंदर अज़ा sin 30 के value कितना होता है 1 by 2 का power 4 कर दो cos 60 के value तो इसका भी होता है 1 by 2 का power 4 कर दो minus 3 यहाँ दिया है cos 45 तो cos 45 का 1 by root 2 square है square कर दो sin 90 तो इसका 1 का square कर दो चलिए यहाँ पर देखो 4 bracket के अंदर 1 by 2 का power 4 है तो 16 हो जाएगा और यहाँ भी 1 by 16 minus 3 यहाँ देखो क्या आएगा 1 by 2 minus में 1 चलिए आगे इसको solve करते हैं अंदर calcium ले लेते हैं यहाँ जाएगा 16 1 plus 1 minus 3 यहाँ भी अंदर calcium लेलो 2 1 minus 2 चलिए देखते हैं 4 यहाँ पर आजाएगा आपका 1 1 2 हो जाएगा 2 by 16 2 by 16 और minus 3 into में यहाँ पर minus का 1 by 2 इसको इससे काड़ देते हैं 4 बार में इसको इससे काड़ देते हैं तो 1 by 2 यहाँ minus minus plus 3 by 2 दोनों को calcium लेकर जुड़ दो 1 plus 3 यानि कि यहाँ से हो जाएगा आपका 4 by 2 कटके आपका 2 आ गया समझ गे ना चलिए अगले कोशन पर चलते हैं चलिए अगला देखिए 5 नंबर 5 का चलिए देखते हैं यहाँ पर दखो मैं LHS लेता हूं LHS में साइन 90 है तो साइन 90 के वैलू पता है 1 होता है RHS लो RHS में है आपका 2 साइन 45 इंटू में कॉस 45 पिछलिए इनके वैलू को रखता हूं 2 इंटू 1 by root 2 और इंटू 1 by root 2 तो 2 इंटू में 1 by 2 हो जाएगा यहाँ गुना करेंगे 1 by 2 2 से 2 कट गया 1 आ गया तो देख रहे ना LHS बराबर RHS आ गया ठीक है यानिकि हम लोग कह सकते है कि साइन 90 बराबर है 2 साइन 45 इंटू में कॉस 45 तेले इसको देखते हैं देखो इसको लेते है पहले देखो इसमें LHS RHS नहीं लेंगे यहां पर तीन अलग-अलग पार्ट में दिये हो तो कॉस 60 का वैलू आप जानते है 1 by 2 होता है इसको लो 2 cos square 30 minus 1 तो 2 cos square 30 यानिकि root 3 by 2 का square minus 1 2 इंटू में 3 by 4 minus 1 इसको इसको काड़ देते हैं 3 by 2 minus 1 यहां LCM लेके घटा दो 3 में से टो 1 by 2 इसका भी आ गया अच्छा इसका भी 1 by 2 है इसका भी 1 by 2 इसको देखते है 1 minus 2 sin square 30 1 minus 2 sin square 30 चलिए 1 minus 2 sin 30 के value 1 by 2 square है square कर देंगे चलिए आपका क्या हो जागा यहां पर यहां आ जागा 1 minus 2 into 1 by 4 यहां आपका 1 by 2 तो 1 में से 1 by 2 घटाएंगे यहां भी आपको 1 by 2 ही आ जागा चलिए LCM लो यह भी 1 by 2 तो यहां से यह बराबर हो गया यहां पे हम लिखा सकते हैं इसलिए यहां पर लिख सकते हैं क्या था आपका question में तो cost 60 बराबर 2 cost square यहीं लिख देना last में यहीं लिख देना ठीक है बराबर हो गया तो मैं सोच रहा हूं कि इस वीडियो में इतना ही रहने देता हूं next वीडियो में आगे question को देखेंगे please आप channel को subscribe कर दे, bell icon दबा द लिंक प्राप्त हो जाएंगे thanks for watching the video